हेलो एवरीवन, मैं हूं dr Surabhi Solanki और आप देख रहे हैं मेरा channel dr surabhi ki pregnancy tips। Diwali आने वाली है और अगर आपकी एक्सपेक्टेड पीरियड की डेट भी वही है फोर्टीन्थ के आसपास, फोर्टीन फिफ्टीन नवंबर के आसपास, तो आपको ज़रूर थोड़ी टेंशन हो रही होगी क्योंकि दिवाली पे आ, आप लोग सब लक्ष्मी जी की पूजा करते ही हैं हम सब, और उसमें अगर उस टाइम पे पीरियड्स आ रहे हों तो दिक्कत होती है पूजा में। कई लोग नहीं बैठना पसंद करते हैं पूजा में पीरियड्स के टाइम पे, और अदरवाइज़ भी अगर आपको पीरियड के टाइम पे पेन होता है, क्रैम्पिंग होती है या और प्रॉब्लम्स होती हैं, थकान वगैरह, तो भी आपके लिए मुश्किल हो जाएगा थोड़ा दिवाली Celebrate करना। तो इस वजह से कई लेडीज़ चाहती हैं कि जब अगर उस टाइम पे उनका एक्सपेक्टेड पीरियड की डेट है तो वो थोड़ी एक्सटेंड हो जाए तो कितना अच्छा रहे। तो आज इस वीडियो में आपको यही बताने वाली हूँ कि कौन सी ऐसी मेडिसिन होती है जिससे कि आप अपनी जो पीरियड डेट है उसको थोड़ा डिले कर सकती हैं, यानी कि उसको लेने से आपकी जो पीरियड है वो थोड़ा देर से आता है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। मुझे याद है मेरी एक फ्रेंड की मैरिज थी, शादी थी, और उस टाइम पर ही उसके पीरियड्स आ गए थे। और शादी में तो आप लोगों को पता है पूरी रात भर पूरा जो सेरेमनी होती है वो चलती है, late नाइट तक फेरे हो पाते हैं। तो उसके लिए बहुत मुश्किल हो गया था उस पूरी सेरेमनी को अटेंड करना, क्योंकि उसको पीरियड के टाइम पे बहुत प्रॉब्लम होती थी। तो पूरा टाइम वो पेन लेके और वो इतना हैवी फ्लो लेके बैठे रहना। अब शादी तो ऐसी चीज़ है आप जानते हैं जिसे डिले नहीं किया जा सकता, कार्ड सब बट चुके हैं, तो वो बड़ी प्रॉब्लम वाली सिचुएशन हो जाती है। इसी तरीके से कभी आपको कहीं जाना है, ट्रैवल करना है, और उस टाइम पे अगर आपकी पीरियड की डेट है या कोई सेरेमनी अटेंड करनी है, शादी अटेंड करनी है या कोई फेस्टिवल या पूजा है, तो ऐसे टाइम पे आपको बहुत दिक्कत होती है अगर पीरियड उस टाइम पे आ जाता है। तो अगर ऐसी कोई मेडिसिन हो, ऐसा कोई उपाय हो जिससे कि वो जो पीरियड आपका है आने वाला उस पर्टिकुलर टाइम पे, उसको अगर आप थोड़ा हफ्ते दस दिन तक डिले कर पाएँ या वो देर से आए, तो आपके लिए काफ़ी उससे आराम हो जाएगा और सुविधा हो जाएगी। अब देखिए, कई लोग ऐसा कहते हैं कि ये खा लो, घर घरेलू उपायों के बारे में बताते हैं कि ये फ्रूट खा लो या कोई ये चीज़ ले लो, इससे आपके पीरियड डिले हो जाएंगे। तो देखिए, मैं तो सलाह नहीं दूंगी इस तरीके की चीज़ों चीज़ों पे रिलाई करने के लिए। तो मुझे यहाँ पे आपको कोई ऐसा मेथड नहीं बताना है जो आपको फाइनली फाइनल डेट पे धोखा दे जाए, ऐसी बात नहीं करनी है। तो जो रिलायबल मेथड है, यानी कि मेडिसिन के द्वारा कैसे आप अपना पीरियड डिले कर सकते हैं, वो ही मैं आपको बताने वाली हूँ। तो आपकी बॉडी में जो हार्मोन होता है प्रोजेस्टेरॉन, उसी का एक सिंथेटिक वर्जन होता है, सिंथेटिक प्रोजेस्टिन होती है जिसको नॉरइथिस्टेरॉन कहा जाता है। इसका एक दूसरा नाम नॉरइथिंड्रोन भी है। तो ये जो मेडिसिन होती है ये पीरियड delay karne ke liye ली जा सकती है।
इसको लेना होता है पीरियड की जो आपकी एक्सपेक्टेड डेट है उससे फोर डेज पहले, यानी कि उससे चार दिन पहले आप इसको लेना स्टार्ट कर दीजिए, सुबह, दोपहर, शाम, और तब तक लीजिए जब तक कि आप नहीं चाहते कि आपका पीरियड आए। लेकिन बहुत लंबे समय तक भी नहीं लेना है, ज़्यादा से ज़्यादा दस दिन या बहुत हुआ तो चौदह दिन, इससे ज़्यादा नहीं आपको ये मेडिसिन लेनी है, ठीक है। तो इस मेडिसिन को लेके आप दस दिन या चौदह दिन या फिर एक हफ्ता जितने आपकी रिक्वायरमेंट है उतने दिन तक अपने पीरियड को रोक के रख सकते हैं आने से। इसको जब आप लेना छोड़ देंगी इस मेडिसिन को तो उसके दो तीन दिन के बाद आपके पीरियड्स आ जाएंगे। तो इससे काफ़ी सुविधा हो जाती है कोई भी फंक्शन वगैरह अटेंड करने में। तो नॉरथिस्टेरॉन तो मैंने आपको बताया कि इसका जेनेरिक नेम है। ये जो कॉमन ब्रांड नेम, जो इसके पॉपुलर ब्रांड नेम्स अवेलेबल हैं वो है प्राइमुलेट एन और रजिस्ट्रॉन। ये दो ब्रांड नेम्स मैंने आपको बता दिए। और भी ब्रांड नेम से आती है, ऐसा नहीं है कि सिर्फ यही दो ब्रांड्स मिलेंगे, लेकिन ये पॉपुलर ब्रांड्स हैं और जो अवेलेबल हो जाते हैं मेडिकल स्टोर में। लेकिन एक चीज़ का ध्यान रखना है कि ये मेडिसिन जो है ये ओवर द काउंटर ड्रग नहीं है, ये एक प्रिस्क्रिप्शन मेडिसिन है और आपके डॉक्टर आपको प्रिस्क्राइब करते हैं तभी मेडिकल स्टोर से आपको ये मेडिसिन मिलती है। मैंने आपकी इन्फॉर्मेशन के लिए, नॉलेज के लिए आपको ये बताया है मेडिसिन का नाम, हालांकि इसको डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन से ही लिया जाता है। तो कैसे लेना है वो मैं आपको बता देती हूँ। इसको जैसा कि मैंने आपको बताया कि चार दिन पहले से शुरू करना है, जो आपकी डेट है उससे चार दिन पहले से आप लेना शुरू कर दीजिए, सुबह, दोपहर और शाम को लीजिए। हफ्ते भर डिले करना है तो हफ्ते भर तक उसको लेते रहिए मेडिसिन को, दस दिन डिले करना है तो दस दिन तक लेते रहिए, और जब आप उस मेडिसिन को लेना छोड़ देंगी तब आपके दो तीन दिन में पीरियड्स आ जाएंगे। थोड़ा कभी-कभी मैं रिपीट करती हूँ, लेकिन जो इंपॉर्टेंट चीज़ होती है उसको रिपीट करने से दिमाग में वो अच्छे से बैठ जाती है और कोई कन्फ्यूजन नहीं रहता है। तो please don't complain in the comments, ठीक है। तो इस तरीके से ये मेडिसिन होती है और ब्रांड नेम्स भी मैंने आपको बता दिए, स्क्रीन पे भी आप देख लेंगे, मैं आपको स्क्रीन पे दे दूंगी लिख के मेडिसिन का नाम। तो होपफुली ये वीडियो आपको कुछ पसंद आया होगा, अच्छा लगा होगा, यूजफुल लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मैं आपसे मिलूंगी अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए and happy Diwali to all of you.